आप सभी का स्वागत है, मैं अनुज कुमार। दोस्तों, जैसे आप सभी कल से देख रहे हैं, लगातार न्यूज़ में चल रहा है कि NEET एग्जाम 2021 में दो बार होने वाले हैं और एनटीए ने एचआरडी मिनिस्ट्री को लेटर लिखा है। तो इसको लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स लगातार मुझे मैसेज करें, तो आप सभी को क्लियर इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। बहुत सारे ऐसे न्यूज़ देखा मैंने, आप सभी को मैनिपुलेट करके बताए जा रहे हैं, तो अभी आप सभी को क्लियर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को बता दूं कि अभी जो न्यूज़ मीडिया में चल रहा है इसका कोई भी ऑफिशियल लेटर नहीं है, जस्ट आर्टिकल, जस्ट न्यूज़ है। और एक बात आप सबको को बता दूं कि इसी साल 2020 में मई मंथ में I think 17 या 18 मई को जो एनटीए डायरेक्टर विनीत जोशी हैं, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था, मैंने खुद देखा था। उन्होंने कहा था उस समय भी कि एनटीए लगातार एचआरडी मिनिस्ट्री से बात कर रही है कि जो NEET एग्जाम है दो बार एटलीस्ट लिया जा सके। और उन्होंने ये भी कहा था कि पेन एंड पेपर पे एक साल में दो NEET एग्जाम कंडक्ट कराना बहुत मुश्किल है। अगर NEET एग्जाम दो बार कराना है तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम लेना होगा। उन्होंने क्लियर कहा था कहा था और भी ये भी कहा था कि हम लोग लगातार कांटेक्ट में एचआरडी मिनिस्ट्री से और हम लोग बात कर रहे हैं, जैसे वहां से हमें कुछ रिस्पॉन्स मिलता है तो हम सभी इसको जरूर लागू करेंगे और पेन एंड पेपर से कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम हम लोग कराना शुरू करेंगे। तो इसको लेकर अभी बहुत सारे अरेंजमेंट करने पड़ेंगे। अभी जो आप सभी करंट में आर्टिकल्स, जो भी न्यूज़पेपर, जो भी मीडिया में देख रहे हैं, जस्ट कोई भी इसका ऑफिशियल प्रूफ नहीं है। हाँ, लेकिन अगर एक साल में दो NEET एग्जाम होते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे। कैसे? सबसे बड़ा रीजन है कि अगर एक साल में दो NEET एग्जाम होते हैं तो फ्रेंड सबसे पहला इंपॉर्टेंस ये रहेगा कि जैसे फर्स्ट टाइम आपने एग्जाम दिया और सपोज आपका सिलेक्शन एमबीबीएस में नहीं हुआ, तो आपको जानने का मौका मिलेगा कि आपने गलती कहां कहां किया। उस गलती को आप सभी सुधार करेंगे और नेक्स्ट एग्जाम जब होंगे, एक साल में जब सेकंड एग्जाम होंगे, उसमें आप सभी सुधार करेंगे और आपका शायद सिलेक्शन हो जाए, तो कम से कम आपका एक साल बच जाएगा अगर आप सभी अपने में इंप्रूव कर लेते हैं तो। ये सबसे बड़ा फैक्ट होगा। और NEET एग्जाम होता है तो जो प्रॉपर पर ईयर दो से ढाई लाख कैंडिडेट्स इंक्रीज करते हैं। 2019 में तकरीबन 13 लाख के आसपास स्टूडेंट थे, इस बार 15 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं। कहीं ना कहीं दो से ढाई लाख स्टूडेंट्स इंप्रूव कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं बैलेंस होगा और इसी को बैलेंस करना है। ये तो देखना बाकी है कि जब एग्जाम कंडक्ट दो बार होंगे उसके बाद कितना इफेक्ट आता है वो अभी देखना बाकी, क्योंकि अभी कुछ भी कहना कट ऑफ को लेकर बहुत मुश्किल है आया समझ में, क्योंकि उसके बाद क्या रिस्पॉन्स आता है वो देखना बाकी है। तो कहने कि अगर मैं समराइज करूं तो एक बात ओवरऑल है कि बहुत जल्द मतलब जब ये कंटिन्यू एनटीए लगा है तो बहुत जल्द आप सभी को पेन एंड पेपर से कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होंगे। और जब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम शुरू हो जाएंगे तो जैसे जेईई मेंस के एग्जाम पहले दो बार होते थे, अब चार बार होंगे, तो कहीं ना कहीं एक से दो बार एटलीस्ट NEET एग्जाम होंगे। और डेफिनेटली मुझे पूरा विश्वास है, मुझे 90% विश्वास है कि बहुत जल्द ये आप सभी को सामने देखने को मिलेगा। 2021 में हो या 2022 में, बहुत जल्द आप सभी को देखने को मिलेगा। अब इसका फाइनल अपडेट कब आता है ये देखना बाकी है। आपका क्या राय है हमें जरूर बताएं। बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching video.